अस्सलाम वालेकुम जी, वेलकम और welcome back to my channel. तो मुझे अपने लिए ये ऑर्गेन्जा का dupatta design करना था और आजकल जैसे हैंड पेंटेड dupattas बहुत ज़्यादा चल रहे हैं, तो मैं इस पे भी पेंट करके कुछ बनाना चाह रही थी। तो येलो कलर के जितने भी मैंने हैंड पेंटेड dupattas देखे हैं उन सब पे मतलब रेड कलर ही ज़्यादा यूज़ किया गया है, लेकिन मैं अपने लिए लाल पीला सा dupatta नहीं बनाना चाह रही थी। और आजकल येलो के साथ वाइट कलर का भी कॉन्ट्रास्ट किया जा रहा है और बहुत प्यारा भी लगता है, डिसेंट सा, एलिगेंट सा। तो मैं चाह रही थी कि मैं येलो के ऊपर रेड की बजाय वाइट कलर के फ्लावर्स पेंट करूँ। तो मैंने पिंटरेस्ट पे भी काफ़ी सारे डिज़ाइन चेक किए, तो उनमें से मुझे एक ये वाला डिज़ाइन नज़र आया। मतलब बहुत ज़्यादा हैवी वर्क भी नहीं था इस पर, लेकिन बहुत डिसेंट सा लग रहा था मुझे, तो मैंने फिर यही डिज़ाइन सेलेक्ट कर लिया था अपने इस dupatta के लिए। और मैंने थोड़ा सा सैंपल बनाकर भी देखा था पहले, तो मुझे अच्छा लगा, मतलब इस येलो कलर के ऊपर अच्छा लग रहा था ये वाला डिज़ाइन और कलर्स वगैरह। तो सबसे पहले मैंने एक बड़ा सा पेपर ले लिया है और अपनी रेफरेंस पिक्चर को देखते हुए मैंने पहले अपना डिज़ाइन ड्रॉ कर लिया है और उसे यहाँ पे अब मैं नीट कर रही हूँ। तो बेसिकली इसमें दो फ्लावर्स हैं, एक बड़ा है और उसके ऊपर एक छोटा है। दो तरह के लीव्स हैं, एक बड़ी सी डंडी में काफ़ी सारे पत्ते हैं और उसके अलावा और उसके अलावा अलग अलग भी कुछ चौड़े चौड़े पत्ते हैं। तो जो मैंने ये पैटर्न बनाया है इसे अपने फैब्रिक के नीचे रखकर मैं यहाँ पे ट्रेस करूँगी। उसके लिए मैंने दोनों साइड्स पे बराबर का फासला छोड़ा है। मैंने यहाँ पे तीन तीन इंच का फासला छोड़ा है। पेंसिल के साथ मैं ये सारा ट्रेस कर लूँगी। यहाँ पे मैंने पूरे दुपट्टे पे ये फ्लावर्स ट्रेस कर लिए हैं। ये मेरा तीन मीटर का dupatta था और इसके ऊपर सिक्स फ्लावर्स मैंने बनाया है इस तरह से। अब यहाँ पर मैंने अपना फोर्टीन इंचेस का हुप लिया है और उसे सेट किया है। पेंट्स का आपको पता है मैं ब्लू बर्ड के fabric paints यूज़ करती हूँ। ये थिक पेंट्स होते हैं और इन्हें थिन करने के लिए मैंने पानी ऐड किया है। पानी की बजाय आप बाइंडर भी ऐड कर सकते हैं। तो फ्लावर मैंने यहाँ पे वाइट कलर का पेंट किया है और अब यहाँ पे मैं लीव्स पेंट कर रही हूँ ग्रीन कलर के। इस फ्रेम के अंदर जितने भी लीव्स वगैरह आ रहे थे वो मैंने सारे पेंट करके तो उन्हें जल्दी ड्राई करने के लिए मैंने यहाँ पर हेयर ड्रायर यूज़ किया है। पेंट ड्राई होने के बाद यहाँ फ्लावर में अब मैं आउटलाइन दे रही हूँ पिंक कलर से। सारी पेटल में मैंने आउटलाइन देनी है। अब इन पेटल्स के अंदर मैं डिटेल्स के नाम पे कुछ लाइंस ऐड कर रही हूँ। और इस पैटर्न में जो बर्ड्स बनाए थे मैंने फ्लावर के, वो मैं पूरे पूरे पिंक कलर से पेंट कर रही हूँ।
तो ये मैंने पेंट कर लिया है सारा दुपट्टा यहाँ पे कंप्लीट। मैंने सिक्स फ्लावर्स यहाँ पे पेंट कर लिए थे, लेकिन सच्ची बात बताऊँ तो ये मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं आए थे। अजीब सी मतलब जंगली जंगली सी लुक आ रही थी, पत्ते ही पत्ते। जब ये कंप्लीट किया मैंने तो मेरा दिल बहुत ख़राब हुआ था कि ये मतलब जैसा मैंने सोचा था उस तरह की लुक नहीं आई थी। प्लस मैं आपको बता दूँ कि इस फैब्रिक में ना पेंट्स इतने अच्छे नहीं हुए थे, मतलब कि ये प्योर ऑर्गेन्जा का कपड़ा नहीं है, ये हमारे घर में ही पड़ा हुआ था। तो मैंने इससे पहले अपनी शर्ट बनाई है एक, तो उसके साथ मैं दुपट्टा भी बनाने लग गई। जब मैंने सैम्पल बनाकर देखा था तब इतना मुझे फील नहीं हुआ, लेकिन यह वाइट कलर जो था ये बहुत ज़्यादा अजीब सा लग रहा था। ग्रीन कलर का पेंट फिर भी अच्छा हो गया था। इसकी वजह यह है कि ये फैब्रिक कुछ कुछ टिश्यू फैब्रिक जैसा है, जो बहुत ज़्यादा शाइन वाला टिश्यू फैब्रिक होता है उसके जैसा है, लेकिन बिल्कुल उसके जैसा नहीं है। मतलब थोड़ा सा आप कह लें सेमी टिश्यू फैब्रिक है, और टिश्यू के फैब्रिक पे बिल्कुल भी पेंट अच्छा नहीं होता, बहुत ज़्यादा ख़राब हो जाता है। इंस्टाग्राम पे भी मुझे काफ़ी सारे मेरे फॉलोअर्स ने डीएम किए हैं कि आपने जो हमें पेंट्स बताए थे हमने वही बाय करके पेंट किया है, तो वो बिल्कुल भी अच्छा नहीं हुआ, या ऐसे फटा फटा सा पेंट लग रहा है। तो वो मसला पेंट्स का नहीं था, वो मसला फैब्रिक का था। टिश्यू के फैब्रिक पे पेंट नहीं किया जाता, और मुझे डिज़ाइन भी नहीं अच्छा लग रहा था, तो मैंने इसको संभाल कर रख दिया कि ये मुझे नज़र ना आए। तकरीबन ये एक डेढ़ माह तक पड़ा रहा है, मेरा इस पर काम करने को बिल्कुल दिल नहीं किया। फिर मैंने सोचा जहाँ इतनी मेहनत कर ली है थोड़ी सी और करके देखते हैं, शायद हैंडवर्क करने से इसके ऊपर मतलब इसकी लुक चेंज हो जाए, शायद ये अच्छा लगे। तो फिर मैंने इसको दोबारा निकाला और इस पर काम करना स्टार्ट किया है। मैंने यहाँ पर अब दोबारा से अपना फोर्टीन इंचेस वाला हुप लगा लिया है, और जो मैंने रेफरेंस फोटो देखा था उसमें कटदाना यूज़ हुआ था, लेकिन मेरी अम्मी ने कहा नहीं, जिस तरह से नक्शी यूज़ हो रही है तुम वही लगाओ, कटदाना से वो वाली लुक नहीं आएगी। तो इसलिए मैं फिर नक्शी ही ले आई थी, and that was a good decision, क्योंकि नक्शी से इसमें बहुत अच्छी लुक आई थी। तो नक्शी लगाने के लिए मैंने सबसे पहले इसके छोटे छोटे पीसेस काट लिए थे। सुई से मैंने इस तरह से नक्शी लगाई थी, एक पीस अटैच करके सुई पीछे से निकाल कर उसमें से अगेन आगे को पास कर दी, और आगे एक और नक्शी का पीस लिया और पीछे से उसमें से दोबारा सुई पास कर दी। ऐसे ही मैंने नक्शी लगाई थी इस पूरे फ्लावर में। अच्छा, अक्सर लोग मुझे कमेंट करते हैं कि आप आरी यूज़ करें, आरी नीडल से जल्दी काम हो जाता है। तो वाकई हाँ, जल्दी काम हो जाता है और मैंने आरी चलाना सीख भी लिया है, लेकिन ये जो नक्शी लगाई जाती है इस पर मेरा हाथ नहीं चल रहा, सही लगाने की बजाय मुझसे ख़राब हो जाती है नक्शी, तो इसलिए मैं अभी आरी से नहीं लगा रही नक्शी। तो यहाँ पर मैंने बड़े फ्लावर के साथ छोटे फ्लावर में भी आउटलाइन कर ली है नक्शी की, और उसके अलावा जो मैंने अलग अलग पत्ते बनाए थे उनमें भी मैंने आउटलाइन कर लिया। और ये जो हमारे बर्ड्स थे इनकी डंडी और पत्तों में एक एक लाइन लगाई है इस तरह से मैंने। तो अब आपको पता है कि नक्शी को प्रेस किया जाता है, तो उसे कूटने के लिए मैं ये पेचकस यूज़ करती हूँ।
अब इन फ्लावर्स के अंदर काम करने के लिए मैंने लिए हैं कट बीड्स, कॉपर कलर में है मेरे पास, और इसके बाद लिए हैं मैंने फ्लावर शेप में सीक्वेंस, और हैं ये small flat sequins golden colour में ही है। तो सबसे पहले मैंने चार कट बीड्स लिए हैं और दो कट बीड्स के फासले पे मैंने सुई पीछे निकाली है और जो आगे वाले दो कट बीड्स हैं उनमें से सुई आगे को पास करती है। ऐसे ही चार चार मोती डालते हुए दो में से आगे वापस पास करते हुए मैंने कुछ लाइन्स बनानी है यहाँ पर। इनके किनारे पे मैं फ्लावर सीक्वेंस लगा रही हूँ और उसके अंदर मैंने एक ये वाइट पर्ल लगाना है स्मॉल साइज में। तो इस तरह से ये कुछ लाइंस जाएंगी इन फ्लावर्स में। इनके बाद मैंने ये फ्लैट सीक्वेंस लिए हैं और इन्हें मैं एक एक करके इस पूरे फ्लावर में लगाऊंगी। आप जिसे स्प्रे वर्क कहते हैं वो मैं यहाँ पे कर रही हूँ। हम इसे छट्टा कहते हैं। पूरे फ्लावर में ये सितारों का छट्टा दिया है और इसके अलावा ये जो ऊपर बर्ड्स थे इनके अंदर भी मैंने यही सितारे लगाए हैं और छोटे फ्लावर की तरह ये बड़े फ्लावर के अंदर भी सेम यही काम होगा। ये लाइन्स लगा ली हैं, अब इनके बाद इसमें सितारे लगेंगे। यहाँ पर मैंने ये वाला फ्लावर बंच कंप्लीट कर लिया है और अब इसे देखकर मेरे दिल को थोड़ी तसल्ली हुई थी कि हाँ ये अच्छा बन जाएगा, मतलब जब ये पूरा कंप्लीट dupatta होगा तो अच्छा लगेगा। यहाँ पर ये जो डंडी वाले पत्ते थे इसमें मैंने डंडी में पूरी में नक्शी की लाइन दी है और जो पत्ते थे इसके इसमें मैंने ये एक एक सीक्वेंस लगाया है इस तरह से और ये माशाल्लाह से बहुत प्यारा बना था, सबको ये बहुत पसंद आया था। इसके अंदर ये जो इसके अंदर ये जो, अ, पेटल्स में हमने पिंक कलर की आउटलाइंस दी थी, नक्शे के नीचे से ये नजर आती हैं, बहुत प्यारी लग रही थी ये भी, मतलब ओवरऑल बहुत ही प्यारी लुक आई है इसकी। इसके बाद मैंने एक लंबा सा पेपर लिया है और उसकी चौड़ाई है आठ इंच, तो उसके दोनों किनारों पे मैंने एक एक इंच की लाइन लगा ली है। अब जो हमने लाइन लगाई थी एक इंच की, उसमें मैं छः छः इंच का फासला छोड़कर मार्क कर रही हूँ। ऊपर नीचे दोनों तरफ मार्किंग करने के बाद मैं यहाँ पे ये लाइंस प्रोमिनेंट कर रही हूँ। तो ये मैंने एक पैटर्न सा बनाया है। अब दुपट्टे को इसके ऊपर रखते हुए मैं ये लाइंस ट्रेस कर रही हूँ। वो इसलिए क्योंकि फ्लावर्स जो थे वो साइड साइड पे थे और जो उनके साथ वाली जगह थी वो बिल्कुल खाली थी, मतलब उस पर और पेंट किया जा सकता था, लेकिन मैं और पेंट नहीं करना चाह रही थी, तो इसलिए मैं यहाँ पर ये जगह जो रह गई है इसे फिल करने के लिए थोड़ा काम करूँगी। उसके लिए मैंने ये दबका लिया है। इसके सेंटर से सुई निकाल कर इसके अंदर एक फ्लावर सीक्वेंस रखा है और उसे अटैच करना है एक वाइट पर्ल के साथ और उसके ऊपर मैं तीन लाइंस लगाऊंगी सीक्वेंस के साथ दबके की।
ऊपर नीचे दोनों तरफ लगाई है मैंने। तो ये जो छोटी सी पत्ती सी बनी है हमारे पास, ये मैं पूरे दुपट्टे पे बनाऊंगी। तो अब इसकी फाइनल लुक दिखा देती हूँ मैं आपको। तो ये पूरा दुपट्टा कंप्लीट होने के बाद इस तरह का लगेगा और ये इतना हसीन लग रहा था, मतलब कंप्लीट होने के बाद ये इतनी इसकी प्यारी लुक आई थी, सबको ये बहुत ज़्यादा पसंद आया था। इसके साथ ये शर्ट थी, इसकी नेकलाइन मैं आपके साथ ऑलरेडी शेयर कर चुकी हूँ, लेकिन ये भी शर्ट कंप्लीट नहीं है। इसका मैं सोच रही हूँ कि इस पर भी मैं जो हमने पत्तियाँ बनाई है दुपट्टे पे, वही सारी पत्तियाँ मैं इस शर्ट पे भी बनाऊँ। तो ये तीन गज का दुपट्टा था, काफ़ी टाइम लगा है इसे कंप्लीट करने में and it was worth it क्योंकि ये इतना प्यारा लग रहा था दुपट्टा। जैसे मैंने सोचा था डिसेंट सा, बिल्कुल वैसा ही बना है, क्योंकि पहले तो मुझे लगा था ये दुपट्टा ख़राब कर लिया मैंने। खैर I hope आपको भी ये दुपट्टा अच्छा लगा हो, आपको आज का ट्यूटोरियल अच्छा लगा हो। Thank you for watching, bye.